नमस्कार स्वागत है आपका विन्यर टाइम्स में मैं आपके साथ रुवशी बजाज फाइनेंस से कर्जा लेना एक सचिव को महंगा पड़ गया सही समय पर कर्ज ना चुकाने की कारण कमपनी के कर्मचारियों से तंग आकर सचिव को हार्ट अटेक आ गया और सचिव की मौके पर ही मौत हो गई जिसके बाद आकरोशित परीजनों ने कमपनी सहित भाजपा विधायक पर मौत का आरोप लगाया है मामला मध्यप्रदेश के रीवा जिले का है जहां शाहपुर थाना अंतरगत बराव गाउव निवासी राजमडी साकेत की 6 जून को हार्ट अटेक से मौत हो गई मौत के बाद आकरोशित परीजनों ने बताया कि मृतक राजमडी साकेत हरुमना जन्पत पंचायत अंतरगत 24 ग्राम पंचायत में सचिव के पदपर परस्थ था विगत महीनों पूर्व जब भाजपा की विकास यात्रा चल रही थी तब सचिव के द्वारा कुछ लापरवाही कर दी गई जिस पर मौगंज भाजपा विधायक प्रडी पटेल के द्वारा सचिव का वेतन रुकवा दिया गया जिसके बाद सचिव परिशानी के साथ जिन्दगी काट रहा था मृतक सचिव राजमडी साकेत के द्वारा बजाज फाइनेंस से 2,50,000 करज लिये गए थे और वेतन ना मिलने के कारण करज सही समय पर नहीं चुकाया गया जिस कारण से एक तरफ बजाज फाइनेंस के करमचारी परिशान कर रहे थे तो दूसरी तरफ सचिव अपनी वेतन की मांग को लेकर जगय जगय की ठोकर खा रहा था लेकिन कहीं भी सचिव को उम्मीद नहीं दिखाई दी जिस कारण सचिव के द्वारा पहले घर में रखे हुए गहने बेचकर करज का कुछ ब्यास चुकाया गया लेकिन पूरी तरह से करज नहीं चुका जिस कारण सचिव पूरी तरह से परिशान था इसी परिचानी की कारण सचीव को अचानक हार्ट एटेक आया और सचीव की मौत हो गई मौत के बाद परिजनों के द्वारा शव का अंतिम संसकार किया गया और अभी भी सरकार से न्याय की गुहार लगाई जा रही है मौगंज विधायक प्रदीप पटेल की द्वारा वेतन ना रुकवाया जाता तो आज सचीव जिन्दा होते लेकिन उन्हें बार बार प्रताडित किया गया जिस कारण से वह हार्ट आटेक का शिकार हो गई और सचीव की मौत हो गई परिजनों ने सरकार से मांग की है कि मौतá शचीव के तीन पुत्र हैं जिसमें दो नौकरी के काबिल हैं दो में से एक को अनुकमपा नियुक्ती दी जाए और शचीव का रुका हुआ वेतन दिला दिया जाए घर में कमाने वाला सिर्फ मृतक सचिव ही था और सचिव के जाने के बाद अब घर की आर्थिक स्थिती पूरी तरह से दैनी हो चुकी है कहां पर क्या घटना हुई है पूरी बात बताएं प्रदीर पटेल के वज़े से चार-पांच महीने का पांच महीने का पगार रोक दिये थे आप लोगों को जानकारी नहीं है तो कैसे मौत हो गई हार्ट ट्रेक से लोन बाले आते थे पैसा समागने ते गहना गुरिया जो था पैमेल तो मिली नहीं रहा था इसके वेज़े से सब रोक दिये तो सब गहना गुरिया भी चला गिया और भी कतम हो गई कम मौत हुई कल इसे तारी आप लोगों के द्वार रहे अब क्या चाहते हैं में मौपरी कि द्वाएं कि उद्वन के जगा सिअगर नहीं चाहते हैं कितना कर्ज आप पचासाप साथ एजयर का गहना गुरिया सब इधर उदर गिर भी रख दिए हैं लोन झाले